नमस्कार। सो गाइस, आज के इस वाले एपिसोड में हम लोग Pune Metro Line 3 जो शुरू होती है Civil Court Shivajinagar से एंड एंड होती है Hinjewadi मान फेज 3 IT park में, इसका पूरा काम जाकर देखने वाले हैं। इस लाइन में टोटल 23 मेट्रो स्टेशंस है एंड ये पूरी लाइन 23 किलोमीटर्स लंबी है। सो चलिए अब बिना किसी देरी किए आज के इस एपिसोड के साथ शुरू करते हैं।
सो गाइस, इस वीडियो की शुरुआत हम लोग Civil Court मेट्रो स्टेशन से करने वाले हैं, इसलिए हम सबसे पहले उसी डायरेक्शन में जा रहे हैं। एंड मेट्रो जो है वो संचेती हॉस्पिटल के सामने से गुजरने वाली है, इसलिए संचेती हॉस्पिटल के मेन जंक्शन में मेट्रो का काम आखिरकार शुरू हो चुका है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर फाउंडेशंस अब विजिबल होने लगे हैं। जल्द ही यहाँ पर मेट्रो का काम बढ़ने वाला है। एंड क्योंकि यहाँ पर पहले से एक अंडरपास है, इसके कारण मेट्रो के पिलर्स को साइड में कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है बाय Puneri Metro. सो अब हम लोग अप्रोच करने वाले हैं Line 3 के Civil Court मेट्रो स्टेशन को। आपको बता दूं, इन फ्यूचर आपको Civil Court एरिया में दो मेट्रो स्टेशन दिखने वाले हैं। एक है ये Line 3 का मेट्रो स्टेशन एंड दूसरा मेट्रो स्टेशन यहाँ से 100 या 150 मीटर की दूरी पर है, वो महा मेट्रो ऑपरेट कर रही है। एंड उस दूसरे मेट्रो स्टेशन से आपको Pimpri Chinchwad, स्वारगेट, वनास कोथरूड एंड रामवाड़ी नगर रोड की तरफ जाने के लिए मेट्रो मिल जाएगी। एंड इन फ्यूचर इन दोनों मेट्रो स्टेशंस को एक फुट ओवर ब्रिज के द्वारा जोड़ा जाएगा, जिससे इन दोनों लाइंस का इंटीग्रेशन हो सकेगा। उसके बाद अगर आप गौर से देखो तो मेट्रो स्टेशन के बाद भी पिलर्स को कंस्ट्रक्ट किया गया है। रिसेंटली PMRDA ने कहा है कि इसी मेट्रो लाइन को फ्यूचर में हड़पसर लोनी कालभोर तक एक्सटेंड करने की प्लानिंग चल रही है। एंड ये जो एक्सटेंडेड लाइन रहेगी ये Pune कैंप फातिमा नगर के थ्रू जाने वाली है। सो मेरे हिसाब से इस लाइन के ऊपर जल्द से जल्द काम शुरू होना चाहिए, क्योंकि ये लाइन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगी। हे मेट्रो स्थानक Shivajinagar, this metro station is Shivajinagar. So guys, इस मेट्रो स्टेशन से नीचे उतरते ही आपको महा मेट्रो का अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन मिल जाएगा एंड वहाँ से आप स्वारगेट की तरफ या Pimpri Chinchwad की तरफ ट्रैवल कर सकोगे मेट्रो से।
हे मेट्रो स्थानक agriculture college. This metro station is agriculture college. In future अगर आपको agriculture college, Fergusson college road या फिर पुलिस ग्राउंड की तरफ जाना हो तो आप इस मेट्रो स्टेशन का यूज़ कर सकते हो, या फिर सेकंड ऑप्शन आप Shivajinagar मेट्रो स्टेशन पर ही उतर सकते हो। हे मेट्रो स्थानक RBI। This metro station is RBI। इस मेट्रो स्टेशन की मदद से आप E square, Zudio and RBI की बिल्डिंग की तरफ जा सकोगे। सो गाइज, यही है starting point Pune university double decker flyover का। इस डबल डेकर फ्लाईओवर के पहले लेवल पे नॉर्मल गाड़ियाँ चलेगी एंड दूसरे लेवल पे मेट्रो रेल चलेगी। एंड जब ये फ्लाईओवर बन के तैयार हो जाएगा उसके बाद आप लोग Pune University जंक्शन को काफ़ी जल्दी पास कर पाओगे without any traffic, without any problems. And इस डबल डेकर फ्लाईओवर का काम काफ़ी टाइम से चल रहा है, बट अभी रिसेंटली ही इसके काम को गति मिलनी शुरू हुई है। जैसे हम देख रहे हैं इसके पायर आर्म्स को एक्सटेंड करने का काम शुरू हो चुका है, मेट्रो के लिए स्पैन इरेक्शन का काम भी शुरू हो चुका है एंड यूनिवर्सिटी जंक्शन में जो मेन चौक है वहाँ पर इस फ्लाईओवर का काम अब अच्छी तरह से शुरू हो चुका है। एंड हाँ, यूनिवर्सिटी जंक्शन में इस फ्लाईओवर के लिए बहुत ज़्यादा डायनेमिक ट्रैफिक डाइवर्जन्स इम्प्लीमेंट किए जाते हैं। इनफैक्ट हर 15 दिन में बदले भी जाते हैं अकॉर्डिंग टू the situation. तो अभी जो करंट वाला चल रहा है उसके अंदर अगर आपको Baner की तरफ जाना है तो आपको पाषाण रोड लेना होगा, अगर आपको Aundh की तरफ जाना है तो आपको Baner Road लेके थोड़ा सा आगे जाकर यू टर्न लेना होगा। ये है ट्रैफिक डाइवर्जन अभी के लिए। एंड इस डाइवर्जन के कारण Pune university junction signal free हो चुका है। सो मेरे हिसाब से इसी डाइवर्जन को आगे कंटिन्यू करना चाहिए। एंड हाँ, आप लोग सोच रहे होंगे इस फ्लाईओवर की डेडलाइन क्या है, इसका पूरा काम कब तक कंप्लीट होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो रोज़ यहाँ से पास करते हैं उनको काफ़ी सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। यहाँ के हैवी ट्रैफिक के कारण उनको घर जाने को, ऑफिस जाने को रोज़ लेट होता है एंड और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है। तो मेरे हिसाब से इस फ्लाईओवर का पूरा काम इसी साल सितंबर, अक्टूबर या नवंबर 2024 तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। देखते हैं क्या होता है। बट अब आप लोग सामने देखिए, Pune University मेट्रो स्टेशन आ चुका है। ये मेट्रो स्टेशन काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहेगा फ्यूचर में, क्योंकि Pune University को ये जोड़ता है। यूनिवर्सिटी यहाँ से थोड़ी दूरी पर है, इसलिए मैं एक्सपेक्ट करता हूँ Puneri Metro इन फ्यूचर यहाँ से यूनिवर्सिटी के लिए फीडर बस सर्विस प्रोवाइड करेगी। सो ट्रैफिक डाइवर्जेंस की वजह से अब हम लोग वापस से Pune University की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं, क्योंकि मुझे आपको PMR 18 Yashada Sakal Nagar metro station का काम दिखाना है। इस मेट्रो स्टेशन का काम एडवांस्ड स्टेजेस में आ चुका है, इसकी वॉल्स के ऊपर भी काम शुरू हो चुका है, कॉन्कोर्स लेवल में अच्छा खासा काम चल रहा है एंड इसके एंट्री एग्जिट पे भी काम शुरू हो चुका है। यहाँ पर जो सोसाइटीज़ है उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि बाहर निकलते ही उनको मेट्रो स्टेशन मिल रहा है।
हे मेट्रो स्थानक Krishi Anusandhan. This metro station is Krishi Anusandhan. इस मेट्रो स्टेशन के कॉन्कोर्स लेवल पे अच्छा खासा काम चल रहा है एंड अगर आप राइट साइड की तरफ देखो तो इस मेट्रो स्टेशन के एंट्री एग्जिट पे भी काम शुरू हो चुका है, वो फाउंडेशंस उसी के लिए है।
हे मेट्रो स्थानक Baner. This metro station is Baner.
हे मेट्रो स्थानक Baner Gaon. This metro station is Baner Gaon. So guys, Baner एक ऐसा एरिया है जहां पर काफ़ी सारे रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स, कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस है एंड यहाँ पर Baner हिल्स भी है। सो इसलिए यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों का आना जाना है, बट PMPML की सर्विस उतनी अच्छी नहीं है। सो मेट्रो का आना यहाँ पर गेम चेंजर रहेगा एंड काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है।
हे मेट्रो स्थानक Balewadi Phata. This metro station is Balewadi Phata. So guys, Balewadi Phata के बाद मेट्रो Balewadi High Street की तरफ जाती है एंड इसके लिए अब यहाँ से आगे मेट्रो राइट टर्न लेने वाली है। हे मेट्रो स्थानक Balewadi High Street. This metro station is Balewadi High Street. Balewadi High Street Pune का एक ऐसा एरिया है जो हमें इंटरनेशनल वाइब्स देता है। यहाँ पर काफ़ी सारी shops, supermarkets, cafes, restaurants, offices है। इसके कारण काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट एरिया है। बट PMPML की बसेस इस एरिया को अच्छी तरह से कनेक्ट नहीं करती अपने बाकी नेटवर्क के साथ, इसलिए मेट्रो का यहाँ पर आना गेम चेंजर है।
हे मेट्रो स्थानक Ramnagar. This metro station is Ramnagar. हे मेट्रो स्थानक NICMAR। This metro station is NICMAR। इस मेट्रो स्टेशन का काम एडवांस स्टेजेस में आ चुका है एंड फ्यूचर में जब यहाँ पर मेट्रो शुरू होगी तो ये वाला station NICMAR university and इस पूरे एरिया के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहेगा।
हे मेट्रो स्थानक Balewadi stadium. This metro station is Balewadi stadium. हे मेट्रो स्थानक Wakad. This metro station is Wakad. So guys, Wakad area में काफ़ी सारे IT professionals and और भी बहुत सारी फैमिलीज रहती है। इसके कारण फ्यूचर में ये वाला मेट्रो स्टेशन काफ़ी ज़्यादा बिजी रहने वाला है, both for the Hinjawadi side and the Shivajinagar side.
हे मेट्रो स्थानक Vivanta hotels Hinjawadi. This metro station is Vivanta hotels Hinjawadi. अगर फ्यूचर में आपको महीने भर की शॉपिंग करनी है घर के लिए, सो आप इस मेट्रो स्टेशन पर आ सकते हो, क्योंकि इस मेट्रो स्टेशन के साइड में ही लोकेटेड है डी मार्ट। सो आराम से अपनी शॉपिंग कीजिए एंड मेट्रो से घर जाइए।
हे मेट्रो स्थानक Chhatrapati Shivaji Maharaj Chowk Hinjawadi. This metro station is Chhatrapati Shivaji Maharaj Chowk Hinjawadi. इस मेट्रो स्टेशन की मदद से आप Hinjewadi का मेन चौक छत्रपति शिवाजी महाराज चौक की तरफ जा सकोगे। हे मेट्रो स्थानक Paul India. This metro station is Paul India. So guys, यहाँ से Hinjewadi IT park की शुरुआत हो चुकी है एंड इसके बाद अलग अलग जगहों पर आपको बड़ी बड़ी कंपनीज दिखने वाली है। एंड मेरे मन में एक विचार आया, सपोजिटली एक एम्प्लॉय है जो रोज़ Hinjewadi IT park में आता है काम करने के लिए एंड वो दोपहर के टाइम पे आता है अपनी खुद की बाइक पर। सो आप ही सोचिए, अगर कोई इंसान रोज़ इस IT park में आता है गर्मी के मौसम में दोपहर के टाइम अपनी बाइक पे, तो उसे कितनी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ेगा, कितना उसे प्रॉब्लम होगा, क्योंकि आजकल गर्मी काफ़ी बढ़ चुकी है।
एंड आगे चलकर ये गर्मी और भी तीव्र होने वाली है। सो मैं सोच रहा था जो भी लोग रोज़ यहाँ पर ट्रैवल कर रहे हैं इस गर्मी में, अगर उनके लिए अब तक मेट्रो अवेलेबल हो जाती तो उनको कितना ज़्यादा कन्वीनियंट होता, उनको इस गर्मी का सामना नहीं करना पड़ता, वो आराम से एसी में बैठकर आ जा सकते एंड इससे उनकी वर्क प्रोडक्टिविटी भी बढ़ सकती। बट मेट्रो ना होने के कारण उनको कैब्स, फिर उनकी खुद की स्कूटर, बस, इनके ऊपर रिलाई करना पड़ रहा है। इसलिए मेट्रो की ज़रूरत ज़्यादा से ज़्यादा है। एंड बहुत लोग ये आर्ग्यूमेंट देते हैं कि उनकी पर्सनल व्हीकल मेट्रो से ज़्यादा फास्ट है एंड I agree, कभी कभी ऐसा हो सकता है कि आपकी पर्सनल व्हीकल मेट्रो से ज़्यादा फास्ट हो, बट हमें सिर्फ स्पीड का फैक्टर नहीं देखना है, हमें कन्वीनियंस फैक्टर भी देखना पड़ेगा। जब आप अपनी पर्सनल व्हीकल यूज़ करते हो आपको ट्रैफिक का सामना करना पड़ता है, आपको पॉट होल्स का सामना करना पड़ता है रास्तों पर, आपको ट्रैफिक रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। बट मेट्रो में ऐसा कुछ नहीं है, आपको मेट्रो में सिर्फ टिकट लेनी है एंड बैठना है, आपका उतना ही काम है। सो कभी भी any day metro will be more convenient than your personal vehicle. Hey metro स्थानक Wipro Technologies. This metro station is Wipro Technologies. Hey metro स्थानक Infosys Phase 2. This metro station is Infosys Phase 2.
हे मेट्रो स्थानक Dohler. This metro station is Dohler. So guys, अगर आप लोग ने एक बात ऑब्जर्व की होगी तो Hinjewadi एरिया में जो भी मेट्रो स्टेशंस है उनका काम काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड स्टेजेस में है compare to other metro stations. And आप लोग को और एक बात बतानी थी, Puneri Metro ने कहा है सितंबर 2024 यानी इसी साल में Hinjewadi मान फेज़ 3 से वाकड़ तक ट्रायल रन्स कंडक्ट होने वाले हैं। ये बहुत ही बड़ा इम्पॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि एक बार ट्रायल रन्स कंडक्ट हो गए उसके बाद 2025 में Hinjewadi मेट्रो लाइन शुरू हो सकेगी एंटायरली। एंड ये होता है या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, but we should hope for the best. Hey metro स्थानक Quadron. This metro station is Quadron.
हे मेट्रो स्थानक Megapolis Circle. This metro station is Megapolis Circle. So ये वाला मेट्रो स्टेशन इस लाइन का लास्ट मेट्रो स्टेशन है अगर हम Shivajinagar से आते हैं, एंड इस मेट्रो स्टेशन की मदद से आप टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज की तरफ जा सकोगे।